बिहार के गोपाल गंड से एक अजिबो गरीब खबर सामने आई है यहाँ एक महिला को साप ने काट लिया जिससे वह गुश्ट से में आ गई और उसने भी साप को भी कई बार काट लिया इस घटना के बाद दोनों की ही मौत हो गई बताया जा रहा है कि महिला को इलाज के लिए सदर हॉस्पिटल ले जाया गया लेकिन उसकी जान नहीं बचाई जा सकी जैहरीले साप के काटने के बाद गांव वालों ने महिला को सलहाद दीकी वेह अपनी दातों से साप को काटे इसके बाद गुस्से में उसने साप पर कई बार अपने दात से वार कर दिये खबरों की माने तो 50 साल की महिला श्यापुर नाम के गाउंग की रहने वाली है जिनके पती एक किसान है महिला के पती ने बताया कि गाउंग के कई बड़े बुजुर्ग लोगों ने उसकी पत्नी को साप को काटने की सलहा दी थी गाउंग वाले ही साप को पकड़ कर लाए जिसके बाद उसने गुस्से में साप को दोतों से काटा बताया जा रहा है कि महिला को काटने के फोरन बाद ही साप की मौत हो गई थी पती ने बताया कि उसकी पतनी की तबियत बेगरने पर होस्पिटल ले जाया गया जहां उसने दम तोड़ दिया